Hello friend, RRB NTPC seventh phase exam एवं group d exam से जुड़ी आज के न्यूज़पेपर में अपडेट दी गई है। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि आज के न्यूज़पेपर में Ntpc एवं group d exam से जुड़ी न्यूज़ पब्लिश की गई है, जिसमें लिखा है कि रेलवे की भर्ती परीक्षाएं कोरोना के कारण अटकी, group d व Ntpc परीक्षा के लिए कोई कार्यक्रम तय नहीं। रेलवे की भर्ती परीक्षा के आयोजन पर लगा ग्रहण अभी नहीं हटेगा। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से अभ्यर्थियों को दिए गए जवाब में स्पष्ट किया गया है कि रेलवे की group d भर्ती परीक्षा के आयोजन को लेकर फिलहाल कोई कार्यक्रम तय नहीं है। वहीं Ntpc की परीक्षा के अगले चरण के आयोजन की भी फिलहाल संभावना नहीं है। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से group d के एक लाख तीस हजार, यहाँ एक लाख तीस हजार नहीं बल्कि एक लाख पदों के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थी परीक्षा का शेड्यूल जारी होने का इंतजार कर रहे थे। पहले उम्मीद थी कि परीक्षा की शुरुआत मई में होगी। अब अभ्यर्थी के मेल का जवाब में विभिन्न भर्ती बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर को देखते हुए कई प्रदेशों में लॉकडाउन तो कहीं कर्फ्यू लगा है। संक्रमण के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। ऐसे में परीक्षाओं का आयोजन वर्तमान परिस्थितियों में होने की संभावना नहीं है। भर्ती बोर्ड की ओर से परीक्षाओं का कोई शेड्यूल तैयार नहीं किया गया है। रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से Ntpc भर्ती परीक्षा के भी छह चरण पूरे किए जा चुके हैं, सातवां चरण होना शेष है। कोविड के बढ़ते मामलों को देखते हुए रेलवे की ओर से सातवें चरण की तिथियां घोषित नहीं की जा रही है। इस कारण पूरी भर्ती अटकी पड़ी है। तो Ntpc के 7th phase एवं group d exam के कोई भी कार्यक्रम अभी तय नहीं किए गए हैं। अगर ntpc 7th phase exam की बात करें तो 7th phase का एग्जाम आपके जून के बाद ही होने की संभावना है। जून के बाद ही ntpc 7th phase exam होने की संभावना है। वहीं group d exam की बात करें तो group d exam आपका जुलाई या अगस्त में हो सकते हैं। जुलाई या अगस्त में group d exam हो सकते हैं। Ntpc एग्जाम समाप्त होने के बाद ही group d exam शुरू किए जाएंगे। तो रेलवे भर्ती के रिगार्डिंग जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आती है हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके अलावा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो चैनल वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।